बाई हाल ही में बॉलिवुट की बेबाक आक्ट्रेस कंगनर रुनौत का नाम करोड़ पती बिजनस्मेन निशान्त पटी के साथ जुड़ा ऐसे में आक्ट्रेस को लेकर लोगों ने तमाम तरह की बाते का नश्रू कर दिया हलगी में कंगनर रुनौत आयोधिया रामलला की प्राण प्रतिष्टा में गई थी कंगनर रुनौत का जो टेडिशनल लुक था वो फैंस को काफी पसंद आया कंगनर रुनौत की काफी सारी विडियोस और फोटोस इंटरनेट पर वाइरल हुई इसी बीच कंगनर रुनौत की एक और फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल होने लगी लेकिन कंगना की ये फोटो अकेले नहीं बलकि एक हैंसम हंक के साथ थी और इसी फोटो को लेकर लोगों ने ऐसा कयास लगाना शुरू कर दिया कि कंगना की जिंदगी में उनका नया प्यार आ गया है जिससे वो डेट कर रही है और जिल्दी शादी भी करने वाली है दरसल बॉलिवुट की कोईन कंगनर नौत एक बार फिर अपनी डेटिंग को लेकर खाबरों में बन गई ऐसी चरचाएं लोग कने लगे कि कंगना करोड़ पती बिजनसमेन के साथ रिष्टे में है कंगना को लेकर कहा जाने लगा कि कंगना की जिन्दिगी में ये जो नया लड़का आया है ये कोई और नहीं बलकि इस माई ट्रिप के को फाउंडर निशांत पिटी है असल आयोध्या के रामंदिर में प्राण प्रतिष्टा के दोरान कंगना रुनौत को निशांत पिटी के साथ देखा गया ऐसे में दोनों की पिक्चर भी वाइरल होने लगी और इसी को लेकर लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि कंगना के साथ नजर आ रहा जो लड़का है इसी को डेट कर रही कंगना कंगनो निशांत पिटी ने प्राण प्रतिष्टा के दिन मुस्कुराते हुए एक दूसरे के साथ पोस दिया दोनों की फोटोस सोशल मीडिया पर वाइरल होने लगी और दोनों का नाम जोड़ा जाने लगा समारों के बाद भी दोनों एक दूसरे के साथ नजर आए दूसरी वाइरल फोटो में कंगना पेस्टल ग्रीन करल के अनारकली सूट में नजर आए और वो निशांत पिटी के साथ पोस देती नजर आए और इनी फोटोस को लेकर सोशल मीडिया पर ऐसा कहा जाने लगा कि इ उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी पर एक पोस्ट किया और इन सभी खबरों को गलत बताया कंगना ने अपनी इंस्ट्रोग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट शेर किया अक्ट्रस ने लोगों से रिक्वेस्ट की है कि उन्हें लेकर इस तरीकी क्या फवाहें ना उड़ाई ज निशान पिट्टी जी पहले से शादी शुदा है और काफी जादा खुश है। जहां तक मेरी बात है मैं किसी और को डेट कर रही हूँ प्लीज सही टाइम का इंतजार करें और हमें ऐसे शर्मिनदार ना करें। इसके साथ ही उन्होंने लिखा कि एक यंग महिला का नाम हर दिन एक नए आदमी के साथ जोड़ना ची बात नहीं है। वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने साथ में फोटोस क्लिक करा ली। प्लीज ऐसा मत कीजिए कंगना ने इसके साथ ही हाँ जोडने वाला इमोजी भी बनाया है।